हेलो मेरे भाई, गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है Mobile Pathshala के यूट्यूब चैनल पे। आप सभी को बताते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आज से हम अल्टरनेट करके एक दिन एसएससी एमटीएस और अगले दिन SSC CHSL MAINS का जो पेपर आपको आपका आ रहा है उसको ध्यान में रखते हुए हमने ये डिसाइड किया है कि एक एक दिन करके हम आपको प्रैक्टिस सेट देंगे, सिर्फ प्रैक्टिस सेट। और इस प्रैक्टिस सेट में आप बहुत अच्छी चीजें सीख सकते हो। वो अच्छी चीजें क्या हो सकती हैं मैं आपको सीधा-सीधा बताना चाहता हूं कि क्वेश्चनों को आप देखते रहिए, ऐसे ही क्वेश्चन आपके पूछेंगे। कैसे क्यों पूछेंगे ऐसा मैं क्यों बता पा रहा हूं, क्योंकि मैंने प्री का लेवल देखा था, मैंने बता दिया कि भाई ऐसे क्वेश्चन आएंगे। मैंने सी जी एल मेंस का लेवल देखा था, मैंने बता दिया कि भाई इसका भी क्वेश्चन इसी तरह से आएगा। तो आप बड़े इत्मीनान के साथ, बहुत ध्यान के साथ देखते रहिए इन सवालों को। इन सवालों को हम कैसे टैकल करेंगे, कैसे इनको हम उत्तर तक, इनके अंजाम तक पहुंचाएंगे, ठीक है ना। तो इनको आप देखते रहिए। जैसे ये सवाल है तो इस सवाल को ऐसा कोई भी बच्चा नहीं है जो नहीं कर सकता। और हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं ना कि मेंस में ये सवाल आएगा, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं मैं तुमसे। कह रहा है कि चालीस व्यक्ति किसी काम को अट्ठारह दिन में पूरा कर सकते हैं, एक साथ प्रारंभ करते हुए। आठ दिन के बाद दस और व्यक्ति लग गए, कहता शेष काम उन्हें कितने दिन में, कितने दिन लगेंगे, ठीक है, ये समझ में। तो भाई चालीस दिन, चालीस व्यक्ति है, अट्ठारह दिन में काम पूरा कर सकते हैं। कह रहा है कि एक साथ कार्य प्रारंभ किया, आठ दिन बाद दस व्यक्ति कार्य में लग गए, ठीक है। तो समझना मेरी बात ध्यान से कि आठ दिन तक इन बच्चों ने, चालीस बच्चों ने काम किया था, तो चालीस लोगों ने आठ दिन तक तो सिंपल सिंपल सा काम किया था, यानी कुल मिला के चार सौ काम मेरे पास और बचे होंगे। अब बोलोगे सर कैसे? मैंने कहा चालीस को कॉमन ले लिया, इन दोनों को हटा लिया, दस आया, और दस गुणा चालीस का मतलब चार सौ, चार सौ काम बचे हुए हैं। अब जरा ध्यान से समझना, चार सौ काम बचे हुए हैं, तो कह रहा है इसके बाद अब दस व्यक्ति और लग जाते हैं। पहले चालीस था, अब मेरे पास पचास बंदे हो जाते हैं। तो कह रहा है अब बताओ ये काम कितने दिन में कंप्लीट होगा। तो मेरे दोस्तों आठ दिन आपके सवाल का सही उत्तर है। जिन बच्चों ने ये आंसर दिया है उनका बिल्कुल करेक्ट है। मेरी बात समझ रहे हो? आओ अगला सवाल देखो, देखते रहो, ये भी वर्क एंड टाइम का सवाल है, ये भी हम कैसे करते हैं। कह रहा है कि एक कार्य जिसे बारह पुरुष आठ दिनों में पूरा कर सकते हैं, उसे सोलह महिलाएं बारह दिन में पूरा कर सकती हैं। यहां से आप ये निकाल सकते हो कि भाई एक पुरुष और एक महिला का रेट क्या है। रेट का मतलब देखो आठ दूना सोलह, इसका मतलब ये है कि एक पुरुष यानी एक मैन बराबर हो जाएगा दो महिला के। ये मैंने ऐसे ही बता दिया, ऐसे ही करके, क्योंकि मैंने बारह से बारह को काट दिया, मैंने इससे इसको डिवाइड किया, मतलब रेशियो लिया, तो ये आठ दूना सोलह मिल रहा है। समझ गए? बोलोगे बिल्कुल सही। सवाल नहीं बोला कि सोलह पुरुष ने कार्य करना प्रारंभ किया और तीन दिन के बाद दस व्यक्ति चले गए। बात है समझ में? सोलह लोगों ने काम शुरू किया, समझना मेरे भाई ध्यान से, सोलह लोगों ने काम शुरू किया था, प्रारंभ किया, ठीक है, और तीन दिन के बाद तो सोलह लोगों ने तीन दिन तक काम किया, अब कहता हुआ ये ना कि अगला ये कदम उठाया उन्होंने कि सोलह I mean तीन दिन के बाद दस व्यक्ति चले गए, तो सोलह में से अगर दस चले गए तो बचे छह व्यक्ति। अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। कह रहा चार महिलाएं आ गई, चार महिलाओं का मतलब सर दो पुरुष होता है, है ना, क्योंकि दो महिला का मतलब एक पुरुष, तो चार महिला का मतलब दो पुरुष। इसका मतलब अब मेरे पास आठ व्यक्ति बचे हैं। कितने बचे हैं? आठ व्यक्ति। कहता आठ व्यक्ति, ठीक है ना, कहता बताओ शेष काम कितने दिन में पूरा कर देंगे? आठ व्यक्ति शेष काम कितने दिन में पूरा कर देंगे? बात समझ रहे हो? मैंने माना एक्स दिन में पूरा कर देंगे, समझ रहे हो? जबकि मुझे पता है कि मेरा जो काम है वो बारह व्यक्ति आठ दिन में कर रहे थे। अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है, सोलह तीन अड़तालीस, बारह अट्ठे छियानवे, अड़तालीस दूना छियानवे होता है, आप समझते हो एट एक्स की जो वैल्यू आएगी वो फिर फोर्टी एट की ही आएगी। एक्स से मतलब इसको जब काटोगे तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी? छह। उम्मीद है मेरे इस छोटे से सॉल्यूशन में आप सभी को बहुत सारी जानकारी मिल गई होगी। बोलो हाँ या ना? अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक। सवाल नहीं ये बोला यहाँ पे, ये सारे के सारे सवाल सीएचएसएल के हैं, प्रीवियस ईयर पेपर के हैं, मैं पहले बता दूं। एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ये है, कह रहा है उसकी भुजा की लंबाई बताओ। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है जरा ये देख लो पहले। त्रिभुज का क्षेत्रफल root three by four A square. अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है, क्षेत्रफल मेरा अड़तालीस दे दिया है पहले से ही, आप समझते हो चार का गुणा इधर हो जाएगा, रूट थ्री से डिवाइड कर देंगे। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक, हाँ या ना? हाँ या ना भाई, ए स्क्वायर, ठीक है। अब जरा मेरी बात ध्यान से समझना कि भाई रूट थ्री का मैं ऊपर नीचे गुणा कर दूं कोई दिक्कत नहीं। तो अब समझोगे कि ये तीन से कर जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चौके चौसठ, रूट का तीन। अच्छा रूट के तीन को आप ये बोल सकते हो, ये तीन पे पावर एक बटा दो, ठीक है, बोलोगे सर बिल्कुल ठीक, हाँ ए स्क्वायर, ए स्क्वायर जब हटेगा तो ये तो आठ हो जाएगा, लेकिन, लेकिन आप ये भी समझते हो यहाँ पे आ जाएगा तीन पे पावर, क्योंकि एक बटा दो ये भी लेगा, स्क्वायर हटेगा तो रूट आएगा, ये भी एक बटा दो, ये भी एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो गुणा करो एक बटा चार, तो ये मेरे सवाल का उत्तर आ जाएगा एक ही वैल्यू। आसान था लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा सा ट्रिकी है। अगला सवाल देखो कह रहा है एक चार मीटर लंबा हाथी है, चार मीटर लंबा हाथी आकार के आयताकार पिंजरे के कोने में है। यदि हाथी विकर्ण सम्मुख कोने की ओर जाना प्रारंभ करता है तो उससे उस कोने पहुंचने में पंद्रह सेकंड लगते हैं। अच्छा जी ठीक है भाई, मैंने ये बोला है कि मेरे दोस्तों सवाल ने ये बोला है कि ये एक पिंजरा है, यहाँ पे हाथी है, हाथी को जाना है यहाँ पे, तो इसकी डिस्टेंस मुझे पता होनी चाहिए। और जरा समझो कि ये है 16 और ये है मेरे भाई 30। आप जरा ध्यान से समझना कि अगर मैंने इसको डिवाइड किया, क्या ये ट्रिपलेट बनाएगा? सर बिल्कुल ट्रिपलेट बनाएगा, है ना। अगर मैंने इसको डिवाइड किया तो यहाँ आएगा 15, यहाँ आएगा 8, 8 15 17 मेरे सवाल का मतलब I mean मेरा ट्रिपलेट होता है, है ना। तो यहाँ 8 नहीं है, 16 है, यहाँ 15 नहीं है, 30 है, तो यहाँ 17 नहीं 34 आएगा, है ना। यानी ये जो डिस्टेंस मुझे ट्रेवल करानी है इसको, ये है 34। कह रहा है 4 मीटर लंबा हाथी है, 4 मीटर लंबा हाथी है, यानी कि यहां से लेके यहां तक की लंबाई होगी 4 मीटर, यहां तक हाथी आ ही जाएगा, यहां तक हाथी ऑलरेडी है, इसको चलना कितनी दूर है? इतना, यानी कि 30 मीटर चलना है। कितना चलना है भाई? 30 मीटर, क्योंकि 34 तो वही 30 मीटर चलना है। कह रहा है 15 सेकंड लगते हैं, इसका मतलब यह है कि 2 सेकंड में हाथी क्या कर जाता है? पार कर जाता है। 2 सेकंड में हाथी पार कर जाता है। <coughs> 2 सेकंड में क्यों? 2 मीटर पर सेकंड आएगा स्पीड इसकी, 2 सेकंड में क्यों? समझो भाई कि अगर मुझे चाल निकालनी है इसकी, तो चाल, तो चाल बराबर दूरी, इसका मतलब 30 मीटर चलना है उसको और 15 सेकंड में चल रहा है, तो ये 2 मीटर पर सेकंड, ये तो मेरे सवाल का उत्तर आएगा। तो बोलोगे सर हाँ बिल्कुल सही है। अगला सवाल देखो, मस्त सवाल है ना, अच्छे अच्छे सवाल है। कह रहा है एक दुकानदार एक अंक, एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 12% छूट देता है, विक्रय मूल्य उसका कितना है? 440। तो 12% छूट देने का मतलब ये कि 88 पे ही क्या करता है, उसको बेच देता है, कहता है ये 440 के बराबर है। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। जब मैं यहाँ पे 5 का गुणा करूंगा तो मेरे भाई एक यूनिट की वैल्यू ही आ जाएगी 5 के। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। अंकित मूल्य बताओ, तो भैया अंकित मूल्य तो 100 यूनिट रहा होगा, इसका मतलब ये 500 के आएगा, है ना। चलो अगला सवाल देखो, क्योंकि ये सिंपल था, ये भी सिंपल है। आपसे कह रहा है एक व्यापारी ने माल को लागत मूल्य से 25% अधिक अंकित किया, वह अंकित मूल्य पर 12.5% कम देता है, ठीक है ना, मतलब डिस्काउंट देता है, तो उसको कितना लाभ हुआ, ये सवाल आपसे बोला उसने। भाई जरा ध-, सवाल को ध्यान से देखोगे तो अगर उसका लागत मूल्य 100 हो तो उसने अंकित किया है 125 रुपए। अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है, या अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हो तो आप ऐसे समझो बात को कि 25% के फ्रैक्शन बना लोगे तो ये आएगा 1/4 के। किसके आएगा मेरे भाई? 1/4 के। अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। समझना मेरे दोस्तों ध्यान से कि अगर मैंने 40 रुपए की कोई चीज खरीदी है तो उस पे मैंने अंकित किया है 50 रुपए। आप इस 40 को 400, इसको 500 भी बना सकते हो। जैसे मैंने 4 को 40 बना दिया, वैसे आप 4 को 400 भी बना सकते हो, है ना। बहुत बढ़िया। अब जरा सवाल देखो, कहता भाई ये जो आपका अंकित मूल्य है ना, इस पे 12.5% कम, तो 12.5% आप समझते हो कि इसको हम बोलते हैं 1/8। ऐसा करो इसको 4000 कर लो, इसको 5000 कर लो, थोड़ा सा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो 5000 साढ़े बारह परसेंट को हम बोलते हैं एक बटा आठ। तो आठ से जब काटोगे तो आठ छक्का अड़तालीस हो जाएगा, दो बचेगा, आठ दूना सोलह, आठ पंजे चालीस, तो छह सौ पच्चीस आएगा। समझते हो मेरी बात? यानी कि पांच हजार की चीज पे मुझे छह सौ पच्चीस का डिस्काउंट मिल जाएगा। समझे बात? आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। कहता उसका लाभ क्या होगा, समझना मेरी बात ध्यान से। पहले तो आप इसमें से घटाओगे तो सिंपल सी बात आप समझ जाओगे कि सर तीन सौ पिचहत्तर रुपए का मुझे लाभ हो रहा है, तीन सौ पिचहत्तर का मुझे लाभ हो रहा है। अरे यही हो रहा है ना। और कितने पे हो रहा है ये? हमारा क्रय मूल्य पे। क्रय मूल्य कितना था भाई? ये था, ये तो था आपका सीपी और ये आपका एमपी था, और गुणा सौ, क्योंकि आपको निकालना है प्रॉफिट परसेंट। क्या निकालना है? Profit percent. तो दो जीरो तो दो जीरो से कट जाता है, आप समझते हो। अब अब क्या करें भाई, एक डेसिमल यहां लगा दो और इसको उड़ा दो, बोलोगे सर ठीक है। अब चार से और उड़ा दो, किसमें है ये? अच्छा ऐसा करो मेरे भाई, ऐसा करो कि पांच से काटो तो पांच अट्ठे चालीस, क्योंकि ऐसा सवाल में दिया नहीं इसलिए मुझे काटना पड़ेगा। तो पांच सत्ते पैंतीस और पांच पच्चीस पच्चीस, पचहत्तर बटा आठ। और आप समझते हो यहाँ पे दो जगह आठ है, तो profit percent that is equal to आठ नवा बहत्तर, बहत्तर तीन पचहत्तर। बोलो हाँ या ना? बोलो हाँ, हाँ है ना, ठीक है भाई। ये सवाल आंख बंद करके लगाने वाला सवाल आ गया, ठीक है ना। अब देखो बी की वैल्यू अगर यहाँ पे नौ है, यहाँ पे तीन है, तो यहाँ पे डबल है जस्ट, यहाँ पे सिंगल है, तो यहाँ पे डबल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तीन का मल्टीप्लाई, यहाँ तीन का मल्टीप्लाई किया तो यहाँ भी करना पड़ेगा। बस सात नौ पंद्रह, सात नौ पंद्रह, सात नौ पंद्रह, खत्म। आंख बंद करके लगवाने वाला सवाल है कि नहीं? चलो अगला कह रहा तीन संख्याएं मेरे दोस्त हैं मेरे पास, एक दो तीन के अनुपात में, कह रहा है उसका एच सी एफ बारह है तो वे संख्याएं बताओ। तो भाई एच सी एफ का गुणा करते जाओ, तो बारह दिया छत्तीस, ये देखो यहां पे मिल गया है ना लास्ट में। कह रहा है एक क्रिकेट का खिलाड़ी जिसकी गेंदबाजी का औसत बारह दशमलव चार है, ये बारह दशमलव चार होगा, ठीक है ना, प्रति विकेट है छब्बीस। देखो भाई मैं आपको एक सवाल होमवर्क में तो दे ही सकता हूं, ठीक है, आप मुझे होमवर्क में इस सवाल का उत्तर बताना कि क्या आएगा, दे सकता हूं ना, बिल्कुल दे सकता हूं, क्योंकि सारे सवाल अगर टीचर करेगा तो तुम क्या करोगे। ये सवाल इसमें कुछ भी नहीं है, एज it is आप जैसा मैं कह रहा हूं वैसा इसको कर दो। कह रहा है कि भाई पी क्यू की औसत आय जो है वो इतनी है, क्यू आर की इतनी है, पी आर की इतनी है। अब सभी को जोड़ लो, सभी को जोड़ोगे तो पचास पचास हो जाएगा, सौ की कैरी हो गया एक, तीन और दो, सॉरी तीन और दो पांच, ठीक है बिल्कुल सही है, पांच पांच दस छह सोलह। तो भैया आप समझना जरा, ये जो मैंने जोड़ा है ये P plus Q plus R की वैल्यू आएगी, ठीक है जी। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। आपको चाहिए P की मासिक आय, तो भैया ऐसा करो ना कि क्यू आर की मासिक आय घटा दो, क्यू आर की जो, जो एवरेज आय है उसको आप घटा दो। तो इसको घटाना बड़ा आसान है कि नहीं बताओ?
बताओ, क्योंकि हमें पहले करना पड़ेगा इन दोनों का डबल, जस्ट डबल। तो 625 दूना कितना होता है? 1250, 12500। यहाँ डबल जीरो आ जाएगा, I mean double zero क्यों, ट्रिपल जीरो आएगा, है ना, और बारह चार सोलह के। तो P की जो वैल्यू मेरे दोस्तों आ जाती है वो आती है चार हजार के, ठीक है, है बस समझ में। नेक्स्ट, अच्छा आपको ये लग रहा होगा ना कि सर जी आपने औसत को ही जोड़ दिया यहाँ पे और इस वाले को डबल कर लिया। समझना भाई, मुझे पता है कि जब मैं इनको ऐसे ही जोड़ के यहाँ पे लेके आ रहा हूं तो ये औसत नहीं, ये इन सबका सम ही है, मुझे पता है। आप जब करोगे ट्रेडिशनल मेथड से तो वही आएगा। अगला कह रहा है कि वाई ने एक फ्लैट नौ लाख पच्चीस हजार में खरीदा और नवीनीकरण पर पैंतीस हजार एक्स्ट्रा उसने खर्च कर दिए। तो सिंपल सी बात है मेरे भाई कि यहाँ पे तीस तीस साठ, तो नौ लाख साठ हजार उसके कुल क्या हो गए, खर्च हो गए, ठीक है। कह रहा फ्लैट को बेचा कितने में इसने, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, दस लाख अस्सी हजार में। तो दस लाख अस्सी हजार में बेच रहा है, इसका मतलब सीधा सीधा है कि उसने एक लाख बीस हजार का प्रॉफिट लिया है। किसका? एक लाख बीस हजार का प्रॉफिट लिया है। तो मैं सीधा सीधा बोल सकता हूं कि एक लाख बीस हजार का प्रॉफिट बारह बटा छियानवे, ऐसे बोलो बारह बटे छियानवे, एक बटा आठ आ गया, और एक बटा आठ को मैं परसेंटेज में चेंज करूंगा तो हर एक बच्चा जानता है सर ये साढ़े बारह परसेंट के बराबर हो। और अभी मैंने इसी किसी टाइप के सवाल में बारह परसेंट को मैंने मतलब I mean समझते हो ना मैं क्या कहना चाहता हूं, है ना, मतलब आठ, एक बटा आठ को मैंने साढ़े बारह परसेंट लिखा था। अगला सवाल ये बोल रहा है कि तेरह परसेंट प्रॉफिट पर बेची जाती है एक मेज, यदि इससे पच्चीस रुपए अधिक पर बेचा जाता तो अठारह का लाभ होता। भाई ऐसा आप सीधे डिफरेंस ले लो तो पांच परसेंट की वैल्यू आ जाएगी भैया पच्चीस के, किसके, पच्चीस के। अब यहां पे मैं बीस का मल्टीप्लाई कर लो तो बीस पंजे सौ, यहां पे भी बीस का मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा पांच सौ। तो सौ परसेंट की वैल्यू आ जाती है मेरे भाई कितनी, पांच सौ के, किसकी, पांच सौ के, किसकी, पांच सौ के। अगला, एक परीक्षा में उन्नीस परसेंट, ये अच्छा आसान सवाल है, ये होमवर्क ले जाओ आप, ठीक है ना, जो जो आसान सवाल है उसको मैं तो होमवर्क देके जा रहा हूं, है ना। अगला देखो नेक्स्ट, कह रहा है कि भाई साहब श्री एक्स ने अपने वेतन का पैंतीस परसेंट भोजन पर और अपने वेतन का पांच परसेंट बच्चों की शिक्षा पर जनवरी में दो हजार, जनवरी दो हजार ग्यारह में इन्होंने सत्रह हजार छह सौ रुपए खर्च किए, यानी कि चालीस परसेंट तो इनका खर्चा ही दिख रहा है मुझे। कह रहा है इन्होंने सत्रह हजार छह सौ खर्च किया है। अच्छा जी, आप एक काम करो, चार से भाग दे दो, चार से देना बाकी कुछ नहीं, तो दस परसेंट की वैल्यू आएगी मेरे पास चार चौके सोलह, चार चौके सोलह, यानी कि चौवालीस सौ के। एक काम करो, जीरो से गुणा कर लो, यहाँ पे जीरो से गुणा कर लो, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आ जाती है चौवालीस हजार के। आप समझते हो कि हंड्रेड परसेंट किसी भी व्यक्ति की व्यक्तिगत सैलरी हो सकती है, ठीक है, आई बात समझ में। अगला कह रहा भाई ऐसा है कि एक मोटर चालक है, इतने वर्ग मीटर क्षेत्रफल वाले वर्गाकार क्षेत्र की सीमा से छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करता है। अच्छा जी, सीमा के साथ, तो सीमा के साथ, अच्छा सीमा के साथ मतलब क्या ये है कि उसके पेरीमीटर के साथ, ठीक है ना, ये मत समझ लेना कि वो सीमा को पीछे बैठा के कर रहा है, नहीं ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो सीमा तो कहीं और ही होगी, ये अकेला ट्रेवल कर रहा है और सीमा की तलाश में ये सीमा सीमा भटक रहा है, ठीक है। तो मेरे भाई आप समझते हो ये आपका क्या है, ये आपका एरिया है और इस एरिया को हमें सबसे पहले स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। तो स्क्वायर रूट आपको निकालना अगर नहीं आता है तो जरा यहाँ पे सीख लो, चौदह छिहत्तर दो सौ पच्चीस, नहीं दो दो पच्चीस, दो सौ पच्चीस, डबल डबल आप क्या करो यहाँ पे वो बनाओ, यहाँ पे एक ही बना, तो एक एक कम एक हो गया, प्लस वन करो यहाँ वन, ये जीरो हो गया, यहाँ हो गया फोर्टी सेवन के, और ये हो गया दो के। अगर मैंने दो बार किया तो आप समझना जरा कि यहाँ भी दो करना पड़ेगा जोड़ के हिसाब में और यहाँ भी दो लिखना पड़ेगा। अब दो का दो में गुणा करो, दो दूना चार, दो दूना चार, किसमें, इसमें भी गुणा करते हैं। अब समझना मेरे भाई, ये आ गया फोर के, ये आ गया टू के, यानी कि चौबीस के, है ना, ये हो गया तीन के, ये खत्म। यहाँ से सिक्सटी टू को नीचे उतार लो। सर अगर दो बार मैं ले जाऊंगा तो चार चला जाएगा, तो एक ही बार ले जाओ, एक ही बार ले जाऊंगा तो आप समझते हो यहाँ बचेगा टू फोर वन और एक यहाँ जोड़ भी लो। अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है, यहाँ हो गया एक, ये हो गया मेरे भाई दो और ये हो गया एक, एक सौ इक्कीस बचा, यहाँ पे हो गया दो सौ बयालीस, ठीक है। अब समझना मेरे भाई, पच्चीस को और उतार लो, पच्चीस को उतार लिया तो पांच ही एक और हो सकता है, बाकी और तो कुछ हो ही नहीं सकता। इसका मतलब ये आपका स्क्वायर रूट आ गया और स्क्वायर रूट ही वर्ग की भुजा को रिप्रेजेंट कर सकता है। अच्छा, वर्ग की भुजा अगर ये है बारह पच्चीस, बारह पंद्रह, सॉरी बारह पंद्रह, तो गुणा चार इसका होगा पेरीमीटर, ये पेरीमीटर है और इसी, इसी चीज को ये 36 किलोमीटर पर घंटा, भाई 36 किलोमीटर पर घंटे को हम मीटर पर सेकंड में बनाएंगे। अगर मीटर पर सेकंड बनाए तो आप समझते हो ये 10 मीटर पर सेकंड आएगा, सिंपल सी बात है। तो 10 मीटर पर सेकंड के हिसाब से कितने देर में ये ट्रेवल कर लेगा भाई, आप दो से या चार से कर लो, यानी पंद्रह चौके साठ है ना, पंद्रह चौके साठ हो गया और बारह चौके अड़तालीस, ठीक है, डबल ये कट गया, चार सौ छियासी आ गया, ठीक है ना। अब इस चार सौ छियासी को आपको I mean किसमें, ये सेकंड में है, इसको आपको मिनट में चेंज करना है, समझना जरा ध्यान से कि इनमें से किसी को एक को बना लो। एक बात समझाना जरा ध्यान से कि भाई 480 अगर मैंने उसको 480 और प्लस सिक्स में मैंने डिवाइड कर दिया तो छह बट्टे अड़तालीस यानी कि आठ मिनट तो यहां हो गया, और ये प्लस सिक्स सेकेंड अलग बच गया, तो आठ मिनट और सिक्स सेकेंड जहां पे भी होगा वो मेरा सवाल का उत्तर होगा, आसानी से हो गया। लेकिन वर्गमूल निकालना तुम्हें आना चाहिए। आठ सौ की राशि है, तीन वर्षों में साधारण ब्याज पर नौ सौ बीस हो जाती है। चलो जी, कह रहा है कि तीन परसेंट बढ़ा दी जाती है ब्याज की राशि, तो समान अवधि के लिए राशि कितनी हो जाएगी? यार सिंपल सी बात है, तीन परसेंट बढ़ाओगे तो तीन परसेंट बढ़ेगा तीन वर्षों में, है ना, लगातार तीन परसेंट आज, तीन परसेंट पिछले अगले साल, तीन परसेंट अगले साल, यानी कुल मिला के तीन तीन नौ परसेंट बढ़ जाएगा। तो नौ परसेंट बढ़ेगा किसका? मूलधन का, है ना, यानी कि बहत्तर रुपया और बढ़ जाएगा, तो इसी में जोड़ दो बहत्तर रुपया, है ना, तो नौ नौ टू खत्म, आया ना। ये होमवर्क करो इसको, ठीक है। मैं सारी चीजें करवा चुका हूं, ऐसी बात नहीं है। सीजीएल में मैंने इस सवाल को अच्छी तरह से टैकल किया था, मेंसुरेशन में नहीं किया तो उसको जाके देख के फिर करो, ठीक है। इतना तो मैं आपसे एडवांस ले ही सकता हूं ना। प्रिज्म में है, प्रिज्म और, प्रिज्म और पिरामिड, इन दोनों में ही मैंने करवाया इसको। अगला सवाल कह रहा है कि एक वृत्त है, परिधि उसके क्षेत्रफल के संख्यात्मक मान के बराबर है। आई बस समझ में, यानी कि मैं सवाल ने ये बोला कि two pi r that is equal to pi r square, इसने ये बोला है। पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, एक आर से भाई एक आर कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब आर की वैल्यू मेरे पास बची है क्या? दो। आर की वैल्यू मेरे पास क्या बची है सर? दो। आर की वैल्यू क्या बची है? दो। आपसे पूछ रहा है तो क्षेत्रफल, समझ रहे हो, क्षेत्रफल बताना है। तो भैया पाई आर स्क्वायर का मतलब दो दूना चार, तो चार पाई मेरे सवाल का उत्तर है, कहानी हो गई खत्म। अगला सवाल कह रहा है मध्यिका या समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बताना है। भाई मध्यिका और ऊंचाई दोनों एक ही होती है, रूट का three by two into A, ये है मध्यिका, और कह रहा है सवाल में कि मध्यिका तो ये है, ये इससे कट गया, तो ए की वैल्यू हो जाएगी छह दूना बारह के, किसकी हो जाएगी? छह दूना बारह के। वो आपसे पूछ रहा है क्षेत्रफल बताओ, तो क्षेत्रफल आप आराम से समझते हो, ए स्क्वायर रूट का थ्री बाई फोर, तो बारह बारह में एक सौ चौवालीस हो जाएगा, या बारह तीन छत्तीस के कर दो, छत्तीस रूट थ्री मेरे सवाल का उत्तर हो जाएगा, है ना। यहाँ हो जाएगा बारह बारह में एक सौ चौवालीस पूरा तीन बटा चार, चार से काटोगे तो ये हो जाएगा छत्तीस रूट का थ्री, ठीक है। नेक्स्ट सवाल अगला कह रहा है समबाहु त्रिभुज का परिमाप ये है, बताओ उसकी मध्यिका की लंबाई। तो परिमाप ये है तो भुजा क्या हो जाएगी मेरे भाई? भुजा हो जाएगी छह, मध्यिका की लंबाई होती है रूट का three by two upon six, यानी कि भुजा, इससे काटोगे तो थ्री रूट का थ्री मेरे सवाल का उत्तर आएगा जो यहां लिखा है, ठीक है जी। आई बस समझ में। देखो ट्वेंटी के ट्वेंटी सवाल हमने पूरे कंप्लीट करवा दिए हैं, आपकी राय हमें चाहिए, और जो हमने दो सवाल आपको होमवर्क के लिए दिए हुए हैं वो मुझे चाहिए, और वो आप कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताओगे, ठीक है। आज इतना ही रखेंगे, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में। Thank you so much, bye bye, take care.